हेलो प्रिंट्स वेल्कम बैक आप आज इस वीडियो में हम बात करेंगे यूनिट फाइफ जो ओएडी के आखरी यूनिट है और बहुत एजी यूनिट 40 यूनिट मुश्किल से 20 पिजिस की यूनिट है काफी इसली खतम हो जाएगी इस यूनिट हम बात करेंगे जो सबस्क्राइब टेस्टिंग का इंट्रोडक्शन बताओ तो किसी भी को डिवलप करने के बाद उसकी जो क्वालिटी चेक्स होते हैं बाब बार उसको चला के देखा जाता है कि यह सही चल रहा है या नहीं डैट टेस्टिंग त्रेडिशनल में क्या होता है एक हम सैपर तरीका है एक सेपरेट टेस्टिंग रख देते हैं आफ्टर इंप्लिमेंटेशन और इससे होता क्या है हाई क्वालिटी इंफॉर्मिशन सुस्टम मिलता है देन टेस्टिंग इंपर्टेंट पार्ट है यह होना भी चाहिए वरना कब आप मैटेरियल कर जाएगा हमें पता ही चलेगा इसलिए जनरली कमपनीज में एक टेस्टिंग की अलग फील्ड ही होती है अलग टीम होती है जो सिर्फ टेस्टिंग पर वर्क करती है उस सिस्टम के देन कम्स वेरिफिकेशन यह दो वर्ड्स हैं वेरिफिकेशन का मतलब जब जब प्रॉसेस ऑप कोवोने के बाद हर्वाद ऑसाना हम्से वेरिफ इसे करते हैं धैन कम्स किया होता है जब हमारा इन्फुरमियों स्विस्टम या प्रॉडक्त प्रॉड्स के पास डिलिवर होने वाला है जेस्ट उस टाइम पर हम जो टेस्टिंग करने टैट今天 टेस्टिंग की 같아 कि होती है एक्जिक्वेशन तो यह है कि हमारा एक सॉफटवेयर टाइप का प्रोड़क्ट है या प्रोज टाइप है उसको चला लिया रून कर लिया कनुपाइल कर लिया हम उसकी एरॉर पताफ चल गई घ्लिचेशन बेस्टेस्टिंग हम एक्जिक्यूट कर पा रहे हैं अपने program को but non execution based क्या होता है we are unable to execute it हम इसमें क्या करेंगे line by line study करते हैं अपने code की जैसे कोई भी हमने code लिखा अगर हम उसको compile करके test कर रहा है that is execution based testing अगर हम code को read कर रहा है बहुत thoroughly study कर रहा है एक-एक points को that is non execution based testing then testing क्यों करते हैं just quality issues कि वैसे कुछ quality issue होते हैं कि अगर यह आ गया तो problem हो जाएगी कोई company ने कोई product sell किया अगर वो quality नहीं है तो company का नाम खराब होगा client का पैसा खराब होगा और भी बहुत साई चीज़े हैं तो basically हम करते क्यों है quality assurance के लिए quality assurance क्या the quality of information system is the extent to which it satisfied its specification specification जो भी specification client ने दी थी अगर वो information system fulfill कर रहा है वह उतना ही quality वाला system है हम उतनी excellence बताएंगे अपने system की तो quality को assure करने के लिए हम testing करते हैं then तीन terminology होती है quality assurance में first one is fault second one is failure and third one is error सबसे पहले हम error के बारे पढ़ते हैं error क्या programmer program कर रहा है उस time जो code में problem आएगी that is error उसको हम error कहते हैं उसके बाद उस error के साथ program नहीं चला उसमें एक problem हुई compile होने में that is a fault और वो उसे हम fault term देते हैं यह term fault कहलाती है then after multiple faults एक program को हमने check किया that is failure of that program यह तीन चीज़े हैं जो related है यह line पढ़ते हैं अब programmer makes an error that results in a fault एक programmer ने error बनाई जिसकी वेसे fault हुई और fault result in a fault in the information system that is observed as a failure और उस fault की वेसे information system में failure observe then comes managerial independence managerial independence का मतलब है apart from testing team एक हम individual person hire करते हैं company individual person hire करती है जो सिर्फ check करती है कि जो भी हमारी testing है वो proper way में हो रही है या नहीं इसमें हम एक senior manager hire करते हैं जो काफी experience है same field में और उसको हम extra pay करते हैं just quality assurance के लिए इससे क्या होता है हमारे product की value increase हो जाती है और जो client है उसको best product मिलता है तो this was basic introduction of testing अब आगे हम पढ़ेंगे what is execution based testing non execution based testing इन चीज़ों को brief me thank you very much झाल